आप सुधरने को तैयार हो जाएँ, आप में तुरंत उम्मीद जग जाएगी कि दुनिया भी सुधरेगी। कोई आपको मिले और कहे इस दुनिया में कुछ नहीं हो सकता, तो साफ समझ लेना कि वो ये कह रहा है कि मेरा कुछ नहीं हो सकता। कोई मिले और कहे कि मेरी बीवी सुधरने से रही, तो साफ समझ लेना कि वो कह रहा है मैं सुधरने से रहा। जो सुधरने लगेगा उसको तत्काल दिख जाएगा कि सब सुधर सकते हैं, सबको सुधरना चाहिए, सब सुधरने को आतुर हैं। निर्मलता का, निर्दोषता का स्वाद ऐसा होता है कि फिर वो स्वाद तुम सब में बांटना चाहते हो। तुमसे ये बर्दाश्त ही नहीं होगा कि तुम तो निर्मल हो गए और बाकी सब मलिन रहे। तो तत्काल तुम में उम्मीद जग जाएगी। उम्मीद से आगे श्रद्धा। जिसने झूठ का स्मरण झूठ की तरह कर लिया, उसके सामने अब कर्म की बहुत बड़ी जिम्मेदारी आ जाती है अखिल, बहुत बड़ी जिम्मेदारी। स्मरण माने यही नहीं होता कि सत्संग में बैठ गए और गीता का पाठ कर लिया, भजन कर लिया, कीर्तन कर लिया। झूठ को अगर झूठ जान लिया तो अब कर्म से कैसे बचोगे? पहले लग रहा था कि तुम्हारे घर में जो कुछ मौजूद है वो साज सज्जा की शोभा की वस्तुएँ हैं। अब जान लिया कि वो कचरा है, अब कर्म से कैसे बचोगे? सम्यक स्मरण की अनुगूंज होती है कर्म। सम्यक स्मरण का अनुगामी होता है सम्यक कर्म। जान लिया तुमने कि तुम्हारा घर कचरे से भरा हुआ है, तुम अभी तक इस कचरे को समझ रहे थे घर की शोभा, तुम अभी तक समझ रहे थे कि ये तो घर की रोशनियाँ हैं, इन्हीं से तो घर में नूर है, यही तो घर की उपयोगी वस्तुएँ हैं। दिख गया कि ये घर का कचरा है। अब कर्म करना पड़ेगा या नहीं? क्या कर्म करना पड़ेगा? क्या करना पड़ेगा? सफाई करनी पड़ेगी। अध्यात्म बस इतना ही है भाई, जिंदगी का और कोई उद्देश्य नहीं है। कोई पूछे कर्म माने क्या? सफाई। कर्म माने क्या? जब मैं कर्म कहूं तो समझ लेना सम्यक निष्काम कर्म। हम्म? कर्म माने क्या? सफाई, और कुछ करने लायक नहीं है। तो आप कहेंगे आचार्य जी बस इतना ही सफाई? अरे बस इतना ही नहीं, सफाई बहुत बड़ी बात है भाई। तुम्हें अगर लग रहा है कि बस इतना ही, तो इसका मतलब है कि तुम अभी अपनी कचरे की गहराई से परिचित नहीं हो। अगर तुम कह रहे हो आचार्य जी अध्यात्मा ने बस सफाई ही करनी है, तो इसका मतलब है तुम जानते ही नहीं कि कचरा कितना गहरा और कितना जिद्दी है। बहुत सारा है और बहुत चिपकू है, हटना नहीं चाहता।
अब समझे कि जीवन में करने योग्य क्या है, समय क्या करते हुए बिताना है, आदमी का जन्म हुआ ही किस लिए है, जीवन में करणीय क्या है, सफाई और कुछ नहीं। यही साधना है, वही ईश स्मरण है, वही योग है, उसके अतिरिक्त और कुछ नहीं। तो क्या जीवन कुछ पाने के लिए मिला है? क्या पाओगे भाई? ख्याति कमाने के लिए मिला है? किसकी नजरों में भाई? सुख सुविधा भोग विलास के लिए मिला है जीवन? अरे छोड़ो ना भाई, जीवन किस लिए मिला है? क्योंकि करनी है सफाई, और कोई उद्देश्य नहीं जीवन का, सफाई करो। कल बात कर रहे थे तो सफाई के मैंने आपको दो औजार बताए थे, क्या? एक झाड़ू, एक तलवार। अगर जड़ लगे कचरा तो उसके लिए है झाड़ू। जड़ कचरा माने पत्थर पानी, तो पत्थर पानी के लिए झाड़ू काफी है। और अगर चैतन्य लगे कचरा तो उसके लिए है तलवार। इसके अलावा जीवन में कुछ करने लायक नहीं। जो कुछ भी कर रहे हो बस अपने आप से पूछो, सफाई कर रहा हूं या कुछ और? जो भी कर रहा हूं अगर उसमें सफाई निहित है तो ठीक कर रहे हो, सफाई नहीं है तो क्यों समय बर्बाद कर रहे हो? समय के बाबत हमने क्या बात करी थी? पचहत्तर साल हैं तो उसमें से हैं कितने आपके पास? दस निकले थे कुल। बाद में एक दो लोगों ने बोला आचार्य जी आपका गणित कुछ ठीक नहीं है, दस भी नहीं है, दो चार ऐसे भी काम है हमारे जिनका आपने नाम ही नहीं लिया पर उनमें समय बहुत जाता है। आपने तो बड़ी भोली भाली बातें कर दी, आपने कहा कि वो बस किशोरावस्था में पंद्रह निकल जाते हैं साल, दस बुढ़ापे में निकल जाते हैं, पच्चीस सोने में निकल जाते हैं, और क्या बोला था, दस नैतिक दैनिक क्रियाओं में निकल जाते हैं। बोले और भी हैं काम, उनमें भी बहुत टाइम लगता है। आप बुद्धू ही रह गए, आपको कुछ पता ही नहीं है, हमारे और भी बहुत धंधे हैं। तो मैंने कहा ठीक मैं बुद्धू हूँ, तो उसका कुल निष्कर्ष क्या है? बोले इसका मतलब ये है कि साधना के लिए, असली काम के लिए, जिसके लिए जन्म हुआ है उस काम के लिए दस साल भी नहीं है। मैं कहा बुद्धू कौन है, मैं कि तुम? मैं बुद्धू ही भला, पर तुम्हारी होशियारी तुम्हारे किस काम आ रही है भाई? समय तो और कम है ना तुम्हारे पास, और तुम उसको व्यर्थ करे जा रहे हो। फिर समझो, ये भूत बहुत पुराना, बहुत जिद्दी है, चढ़ा हुआ है बिल्कुल, आसानी से नहीं उतरता, इसीलिए बार बार दोहरवा रहा हूं। जिंदगी किस लिए है और कुछ करने लायक नहीं है। आदतवश कुछ भी मत करने लग जाना, बार बार अपने आप से पूछना, जो कर रहा हूं इससे कचरा साफ होगा या नहीं होगा। और कभी ये मत कह देना कि न जाने आचार्य जी को कौन सा विराट कचरा दिख रहा है, हमें तो कहीं कचरा दिखता नहीं। कचरा बहुत है, कचरा बहुत है। तुम्हें अगर न दिख रहा हो तो ये और खतरे का सूचक है। दिख जाए तो सफाई की कुछ संभावना, न दिखे तो फिर कचरे पे ही सो जाना। तो कर्म माने क्या फिर? ये जो तुम यहां बैठे हो ये कर्म की शुरुआत है। ईश्वर स्मरण का फिर मतलब सत्संग तक सीमित बिल्कुल नहीं है। ईश स्मरण की शुरुआत होती है सत्संग से। हमने कहा ईश स्मरण माने झूठ की सफाई। यहां तो बस तुम्हारे हाथों में झाड़ू दिया जा रहा है। कर्म अब करना है। मेरे पास आए हो, मैंने बस बताया है कि कचरा बहुत है, झाड़ू की बड़ी जरूरत है। मैं चलाऊंगा थोड़ी झाड़ू तुम्हारे लिए, मेरा अपना कचरा बहुत है। अपना अपना कमरा सबको खुद साफ करना है। सेल्फ सर्विस का मामला है भाई। आचार्य जी झाड़ू दे सकते हैं हाथ में, तुम्हारे जीवन की सफाई नहीं कर सकते, कोई नहीं कर सकता। वो काम तुम्हें ही करना है और वो बड़ा भारी काम है। फिर से बोलो, एक ही करने लायक काम कौन सा है और वो काम किसे करना है? तुम्हें ही करना है। मैं सच्चाई दिखा सकता हूँ, रास्ता सुझा सकता हूँ, कुछ बातें बता सकता हूँ, तुम्हें जगा सकता हूँ, सब कुछ कर सकता हूँ, लेकिन चलना तुम्हें ही पड़ेगा उस रास्ते पर।